आपका bcom program, चाहे bcom ऑनर्स का बच्चा हो, मैटर नहीं करता सर, bcom program का बच्चा है या फिर bcom ऑनर्स का बच्चा है, आप जो हो ना उस स्टेजेस पे आ चुके हो कि पांच महीने बाद, फाइव मंथ के बाद अगर आप वर्क करते हो, अगर आप जॉब करते हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। अगर जॉब नहीं करते हो तो आपको जॉबलेस या बेरोजगार कहने लगेंगे, क्योंकि आफ्टर ग्रेजुएशन आपके पास ऐसा कुछ नहीं बचता कि आप और क्या पढ़ने वाले हो। एक साइंटिफिक और एक नॉर्मल देखा जाए तो बच्चे को दसवीं तक की एक बेसिक जानकारी दी जाती है, ग्यारहवीं बारहवीं में स्पेशलाइजेशन बनाया जाता है और ग्रेजुएशन करके एक उससे भी ज्यादा स्पेशलाइजेशन बनाया जाता है, उसके बाद बच्चे को नौकरी पे लग जाना चाहिए। लेकिन हमारा एक जो स्टडी का या हमारा जो एजुकेशन का ऐसा मैकेनिज्म है कि बच्चा ग्रेजुएशन करके ग्रेजुएशन के बेसिस पे कहीं जॉब मांगने जाता है तो उसको जॉब ऑफर नहीं किया जाता। सिर्फ ग्रेजुएशन के बेसिस पे जॉब बोलोगे ना मैं ग्रेजुएट हूं तो जॉब नहीं माना जाता। आप बेरोजगारी का डेटा उठा लो, बेरोजगारी के डेटा को जब भी आप उठाओगे तो सबसे ज्यादा क्या पाए, पाओगे कि ग्रेजुएट बच्चे हैं वो ज्यादा से ज्यादा बेरोजगार हैं, और वो भी जो ग्रेजुएट बच्चे हैं उन्होंने कुछ किया नहीं है। इसका मतलब सर उसको कुछ और भी करना है, यानी आपकी पढ़ाई यहाँ पे स्टॉप नहीं होती। आपने यहां तक का बेसिक नॉलेज ले लिया है, अब आपको आगे फर्दर कोई अपने एजुकेशन को, क्योंकि मैं जॉब की परिभाषा लिखूं ना तो जॉब होता है हमारा, जॉब इज इक्वल टू आपका एकेडमिक एजुकेशन प्लस में स्किल एजुकेशन, ये होता है जॉब हमारा। जॉब लेने कहीं भी जाएंगे ना तो बोलेंगे क्या आप ग्रेजुएट हो? जी हाँ ग्रेजुएट हो, और क्या किया है? अगर आपने कहा कि ग्रेजुएट है ही नहीं तो वैसे ही बोलेगा भैया हमें तो कम से कम ग्रेजुएट चाहिए। आप बोलोगे ग्रेजुएट है तो भैया हमें ग्रेजुएट के साथ ये भी चाहिए। तो इसके साथ साथ ना आपको एक स्किल एजुकेशन अभी से ले लेना चाहिए। सेमेस्टर पांच आपका भी आसान था, सेमेस्टर छह भी आपका आसान है। इसके अंदर सिर्फ एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, बाकी सारे हो जाते हैं, और इसके अंदर मार्किंग थोड़ी सी लीनियंट रहती है, बच्चे आराम से पास भी हो जाते हैं। तो मैं आप सभी बच्चों को कहना चाहूंगा इसके साथ साथ अब आप कोई कोर्स आप ज्वाइन कर लीजिए। अब बच्चों के कुछ ड्रीम्स, कुछ एम्बिशंस हैं। नंबर वन, बच्चा कहता है सर हम एमकॉम करेंगे, मुझे टीचिंग लाइन में जाना है। जिस बच्चे को टीचिंग लाइन में जाना है या इंडिया से बाहर पढ़ने के लिए जाना है वही एमकॉम करे, बाकी को कोई जरूरत, कोई फायदा नहीं है करके एमकॉम, ठीक है। जिसे पीएचडी वगैरह करना है एमकॉम करेंगे। नंबर दो, सर हम एमबीए करेंगे। तो जिन बच्चे को एमबीए के अंदर जाना है वो कहीं ना कहीं एमबीए हर एक डिपार्टमेंट का एक अलग अलग एमबीए होता है ना, डॉक्टर का अलग एमबीए होता है, कंप्यूटर का अलग एमबीए, मार्केटिंग का अलग, फाइनेंस का अलग, उसका एमबीए करेंगे। दूसरा ऑप्शन मिलता है।
तीसरा, कुछ बच्चे जो गर्ल्स हैं स्पेशली बीएड कर लेंगे हम। चौथा ऑप्शन आपके पास आता है सर गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन। गवर्नमेंट जॉब में ईच एंड एवरीथिंग आ गया, चाहे आईपीएस हो चाहे आपका क्लर्क हो, कुछ भी प्रिपरेशन करने का आप मन बना रहे हो। पांचवा सर कोई प्रोफेशनल कोर्स कर लेंगे, जैसे एलएलबी कर लेंगे, या सर सर हम सीए कर लेंगे, या सर सीएमए कर लेंगे, जो हिंदुस्तान के अंदर होता है। छठा, कुछ बच्चे कहते हैं सर मैं इंटरनेशनल कोर्स करने वाला हूँ, इंटरनेशनल कोर्स करने के लिए मुझे क्या-क्या चीज चाहिए, जैसे कि एसीसीए कर लेंगे, या फिर हम क्या कर सकते हैं इसके अलावा सीएमए कर लेंगे, या फिर सीपीए कर लेंगे, कुछ ऐसा। मैं सारे के सारे ये जो बता रहा हूं, ये बता रहा हूं किससे रिलेटेड सर, ये फाइनेंस से रिलेटेड, कॉमर्स से रिलेटेड जॉब की बात कर रहा हूं। ग्रेजुएशन के बाद आपको इन्हीं किसी फील्ड में जाना पड़ेगा। और भी बहुत सारे एक्सपर्टीज हैं, इंश्योरेंस का है, म्यूचुअल फंड का है, बैंकिंग का है, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन मेजरली पे मैं डिस्कस करता हूं, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा मैं। तो सर इसके अंदर एमकॉम जिसको करना है इसका डीयू एंट्रेंस लेगा, डीयू एंट्रेंस लेगा। कब एंट्रेंस होगा? आपके इसी ड्यूरेशन में, अप्रैल के मंथ में इसका फॉर्म निकल जाता है, अप्रैल से मई। यानी आप सोचोगे ना कि सिक्स सेमेस्टर का पेपर देंगे फिर कुछ करेंगे, नहीं, सिक्स सेमेस्टर का पेपर देते देते वो सारे आपके एंट्रेंस ले लेते हैं वेटेड बेसिस पे कि बच्चा फाइनल ईयर में उसके बाद एडमिशन ले लेगा। अगर आप सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम देने के बाद रिजल्ट के बाद आप तैयारी करोगे, आपका पूरा साल खराब हो जाएगा, क्योंकि वो तो अगले साल में पहुंच जाओगे आप। आपको तो आपको इसी साल में जाना है ना, आप इसी साल ग्रेजुएट हो रहे हो और मई में ग्रेजुएट हो रहे हो, रिजल्ट आता नहीं आता मैटर नहीं करता। तो अगर आप मई में ग्रेजुएट हो रहे हो तो इसी साल आपको या तो एमबीए में एडमिशन लो, या फिर आप कहाँ पे एडमिशन लो, एमकॉम में लो, बीएड में लो, किसी में लो, इसी साल आपको एडमिशन लेना है। तो इस साल लेने के लिए सर आपको इन सभी के अंदर ना एंट्रेंस की जरूरत पड़ती है, तो इस एंट्रेंस की आपको साथ के साथ अभी से ही तैयारी कर लेनी चाहिए। जिसको एमकॉम करना है तो यहाँ पे दो तरीके का एडमिशन होता है, डायरेक्ट एंट्री बेस होता है डीयू के अंदर और एक होता है आपका एंट्रेंस बेस। अगर आपकी परसेंटेज अच्छी है, डिस्टिंक्शन मार्क्स है 75% अबव बन रहा है तो डायरेक्ट एंट्री मिल जाता है, नहीं तो आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा। एमबीए के लिए हर बच्चों को बोलूंगा कि कैट की प्रिपरेशन करते हैं, तो आप जिस बच्चे का सपना है, जिस बच्चे ने सोचा हुआ है कि एमबीए करें कैट, अब मानना यह है काफी सारे बच्चों का एक मिथ्य है कि सर एमबीए करके नौकरी नहीं मिलती। आप जितने भी स्टार्टअप, जितने भी एंटरप्रेन्योर उठा लो, जितने भी आपका स्टार्टअप, जिस जितने भी ऑनर है, जितने भी फाउंडर है, यंगेस्ट है, सभी के सभी दो जगह से मिलेंगे मैक्सिमम। आप ढूंढ लेना, हिस्ट्री उठा लेना, या तो उन्होंने एमबीए कर रखा है या उन्होंने आईटी कर रखा है। एमबीए को जो है ना एक शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं आईआईएम, तो आईआईएम से करा हुआ है या आईआईटी, दो वर्ड है, आप देखोगे तो यहीं से मिलेंगे। तो सर ऐसा ना एमबीए करना होगा ना तो आपको एक ऐसे रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से करो जिसकी कि मार्केट में वैल्यू है और जहां पे वर्थ है आपको, तो उसके लिए सर आपको कैट देना पड़ेगा। अगर दिल्ली से करना चाहते हो तो दिल्ली में सबसे बड़ा एमबीए का जो कॉलेज है वो है सर एफएमएस।
फाइनेंस ये श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स करा रहता है, तो वहां पे भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है सर, कैट दीजिए, परसेंटेज आएगा तो होगा। इसके एंट्रेंस की तैयारी करना होता है। बीएड डीयू से करना है सर, इसके भी एंट्रेंस की तैयारी करनी पड़ेगी। अदर जगह से मैं बात करूं तो वैल्यू नहीं है सर। बहुत सारे बच्चे बीएड कहां से कर लेते हैं, एमडीयू से कर लेते हैं, एमबीए सिक्किम, सिक्किम मणिपाल से कर लेंगे, एमबीए इग्नू से कर लेंगे, एमबीए इधर से कर लेंगे। बस आप ये सोच रहे हो कि मैंने एमबीए करा, बट उसकी वैल्यू नहीं है, उसकी वैल्यू बिल्कुल भी नहीं है मार्केट में। 10 से बारह हजार। आप आईआईएम से एमबीए करते हैं, आपको दो लाख रुपए की मिनिमम सैलरी मिलेगी मंथली, दो से तीन लाख रुपए का आपका पैकेज मिल जाता है। मंथली सैलरी की बात करूं यानी 25 से 30 लाख का पैकेज मिल जाता है। आप इग्नू से करो आपको पंद्रह हजार रुपए का भी सैलरी नहीं देगा कोई भी, उसकी वैल्यू नहीं देते लोग बाग। गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना, आईएएस करना, आईपीएस, सर अभी से ही लगना पड़ेगा साथ के साथ। यानी सर स्पेस जो अभी तक आपने टेंथ पढ़ा, इलेवेंथ पढ़ा, ट्वेल्थ पढ़ा, जो मेन स्ट्रगल स्टार्ट होने वाला है ना, अब होने वाला है आपके लाइफ का, जिसके अंदर आपके पास बहुत सारे ऐसे पड़ाव आएंगे कि क्या कर रहा हूं, नहीं कर रहा हूं, यार लाइफ में कुछ कर नहीं पाया, पढ़ाई भी हो गई, पढ़ाई किया, इस पढ़ाई का यूजेस भी नहीं हो पा रहा, जॉब करनी है, कहाँ करें। कई बार आप ऐसा करोगे कि भैया पार्ट टाइम कहीं पे जॉब कर लोगे, कई बार कहीं कॉल सेंटर में जॉब कर लोगे, आप भटकते रहोगे। और इस भटकाव में बहुत सारे 80% स्टूडेंट क्या करते हैं, अपने लाइफ को पूरा टर्निंग चेंज कर देते हैं। कुछ लग गए इंश्योरेंस एजेंट में, कुछ लग गए बिग बाजार में, कुछ लग गए कहाँ पे, कुछ लग गए कहाँ पे, और उसी से क्या करते हैं, उसी फील्ड में जाते रहते हैं। जो उनकी ग्रोथ एक्चुअल होनी चाहिए वो नहीं होती। तो मैं हर बच्चों को सजेस्ट करूंगा एटलीस्ट 2 ईयर अभी आप जॉब या पैसे के पीछे बिल्कुल मत भागिएगा, अनटिल अनलेस आपका फाइनेंशियल पोजीशन वीक ना हो घर का। तो आप इनमें से कोई भी कोर्स, आप एलएलबी के लिए भी एंट्रेंस होगा आपका डीयू के अंदर, सीए के लिए डायरेक्ट एंट्री भी है एंट्रेंस है, सीएमए के लिए डायरेक्ट एंट्री एंट्रेंस है, एक सीएस भी है, और इनके लिए एंट्रेंस भी है और वैसे भी है आपके। तो मैं आप सभी को बस ये अलर्ट करना चाहता हूं कि भैया ये ये कोर्सेज हैं, आप कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा सारी चीजें। हाँ, यहाँ पे अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कराई जा रही है, काफी बच्चों ने ज्वाइन भी कर रखा है। कुछ बच्चे कैट की बोल रहे थे सर कब से क्लास स्टार्ट होगी, तो एक दो दिन या मंडे से क्लासेस में कैट की स्टार्ट करवाने जा रहा हूँ, जो प्रिपरेशन करेंगे। लेकिन इसके अंदर भी ना हम पूरे सब्जेक्ट नहीं पढ़ाते हैं, हम सिर्फ उन सब्जेक्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं जो कि हम आपको अच्छे से डिलीवर कर पाए। जैसे आपके सिक्स सेमेस्टर के अंदर मैं नहीं कह रहा कि मैं आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, बैंकिंग पढ़ाऊंगा, फाइनेंस पढ़ाऊंगा, या जो भी आपके इंडस्ट्रियल लॉ है वो पढ़ाऊंगा, नहीं पढ़ा सकता। जो चीजें में एक्सपर्टीज है हम बोलते हैं वो, बाकी चीजें आप कहीं से भी देखिए, सभी चीजों में हम नहीं पढ़ सकते। तो इसके अंदर सिर्फ आपका मैथ्स और प्लस रीजनिंग ये पढ़ाया जा रहा है, आपका सिर्फ मैथ्स और रीजनिंग पढ़ाया जा रहा है, जो कि रेगुलर बेसिस पे क्लासेस होती है वो सुबह 8 बजे मेरे बैच के खत्म होने के बाद स्टार्ट हो जाता है। तो आप थोड़ा थोड़ा ना अब मेहनत थोड़ा ज्यादा करिए, ऐसा नहीं कि भैया आप तो बस सिक्स सेमेस्टर निकलेगा और हमारी जिंदगी बहुत ही आसान होने वाली है और जिंदगी के अंदर कुछ ऐसे पल आ जाएंगे जिसके अंदर की खुशियों की बहार आ जाएगी। ऐसा कुछ भी नहीं है, आपकी जिंदगी बहुत बद से बदतर हो जाती है जब ग्रेजुएट हो जाता है इंसान, क्योंकि उसके बाद उसके ऊपर एक और स्टैंप लग जाता है जिसे बोलते हैं हम बेरोजगार। और बेरोजगार शब्द इतना आपको परेशान करेगा कि इसके बाद अब क्या करें, जिसमें आप डिप्रेशन में भी चले जाते हैं काफी सारे बच्चे। तो now alert, जितनी मेहनत आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर की थी, रिमाइंड कर लो, ट्वेल्थ क्लास में जितनी मेहनत करी थी सेम मेहनत आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। मैं श्योरली मैं बोल सकता हूं जितनी मेहनत आपने ट्वेल्थ में की थी ना, फर्स्ट ईयर में नहीं करी, सेकंड ईयर में नहीं करी, और इनफैक्ट किसी कॉलेज के एजुकेशन जो पढ़ रहे थे उतनी मेहनत नहीं करी। ट्वेल्थ के अंदर सर मेहनत करने का क्या सिचुएशन होता था, सुबह उठना सात बजे, स्कूल जाना, पांच घंटे स्कूल, स्कूल से वापस आना, स्कूल के बाद फिर ट्यूशन जाना, ट्यूशन का होमवर्क, स्कूल का होमवर्क सारा करके रात को फिर हम दस बजे तक काम कंप्लीट करते हैं, बारह भी बज जाते थे, फिर सुबह उठ के स्कूल जाना, ये रूटीन फोकस चलता था। अब क्या होता है सर, दो तीन दिन एक हफ्ता आराम कर रहे हैं, ज्वाइन किया तो ठीक है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, वही मेहनत की आदत डालनी पड़ेगी। तो अभी से अलर्ट हो जाओ, अप्रैल के मंथ में आपके सारे फॉर्म निकल जाएंगे, यानी तीन से चार महीने हैं, तो इसको भी पढ़ना है और उसको भी पढ़ना है। बाकी चॉइस आपकी है कि आपको करना किस तरीके से, आपके लाइफ क्या है। कुछ बच्चे हो सकते हैं कि बिजनेसमैन हो, कुछ बच्चे हो सकते हैं कि फादर का एक खुद का ओन बिजनेस है, तो मैं उस बच्चे को यही राय देना चाहूंगा, भैया अगर आपके फादर का वेल सेटल बिजनेस है तो अपना दिमाग इधर उधर मत दौड़ाइए, उस बिजनेस को डबल करने की कोशिश करिए, सबसे बड़ी आपकी यही मेहनत है। वो बच्चे पागल होते हैं जो कहते हैं कि हम सेल्फ करेंगे, कुछ अपना करेंगे, कुछ नहीं होता सर, इतना कंपटीशन मार्केट में है ना कि आपको निकाल के तुरंत बाहर कर दिया जाता है। सौ में से एक परसेंट बच्चा है जो कि टिक जाएगा। अगर आपके पेरेंट्स का कोई ऐसा वेल सेटल्ड बिजनेस है, उसको आप टेक्नोलॉजी में लेके जाइए, उसको अच्छा करिए, मैं तो आपको यही सजेस्ट कर पाऊंगा। तो क्लास डे अभी मैं फिलहाल जो है टीटीएस ही रखने वाला हूं, कोई बदलाव नहीं। आ, आज टीटीएस है, टीटीएस रखूंगा, जैसे परसों क्लासेस लूंगा मैं। इसके बाद कोई बदलाव होगा तो मैं पहले इंटीमेट कर दूंगा हर बच्चों से एक बार पूछ के। हाँ, टाइमिंग अभी यही रखते हैं, कोई चेंजेस हुआ तो मैं बच्चों से पूछ के बता दूंगा।